लिए महत्वपूर्ण आप लोगों। मैं सबसे पहले इतिहास विषय के ऊपर चर्चा करता हूं कि इतिहास क्या होता है, इसको पढ़ना क्यों अनिवार्य है, इन सभी बातों के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिएगा, अपना टॉपिक जो है वो है इतिहास। मैं सबसे पहले आपको इतिहास के बारे में, फिर हम राजस्थान का शुरू करेंगे, लेकिन पहले आप इतिहास के बारे में जान लीजिए। इतिहास जो शब्द है, ये इतिहास शब्द आपका दो शब्दों से मिलकर बना है। एक तो शब्द कौन सा आता है, इति, और एक शब्द आता है हास। इति प्लस हास से मिलकर आपका कौन सा शब्द बनता है, इतिहास शब्द बनता है। इति प्लस हास से मिलकर कौन सा शब्द बनता है, इतिहास शब्द बनता है। इस इतिहास की परिभाषा क्या होती है, या हम यूं बात करें कि इतिहास का अर्थ क्या होता है। इतिहास का अर्थ होता है ऐसा ही, इतिहास का अर्थ होता है ऐसा ही हुआ था। इतिहास का अर्थ है ऐसा ही हुआ था, यानी क्या हुआ था, जो कुछ भी हुआ था उसको अपने क्या कहते हैं, इतिहास। अगर हम परिभाषा की बात करें कि इतिहास की परिभाषा हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, तो परिभाषा हमें लिखनी पड़ेगी कि अतीत की घटनाओं को इतिहास कहा जाता है। कौन सी घटनाओं को? अतीत की घटनाओं। अतीत की घटनाओं को क्या कहते हैं, इतिहास कहते हैं। अगर मैं आपसे कहूं क्या सभी अतीत की घटनाएं इतिहास हो सकती है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकती। अतीत की वही घटनाएं इतिहास कहलाती है जिनके हमारे पास में क्या होते हैं, स्रोत होते हैं। जिसके हमारे पास में स्रोत होते हैं, जिसके हमारे पास में साक्ष्य होते हैं, जिसके एविडेंस प्रमाण होते हैं, उसको अपने इतिहास कह सकते हैं। अपने स्रोत की अगर बात करें तो स्रोत कौन कौन से हो सकते हैं? हमारे पास में साहित्यिक स्रोत भी हो सकते हैं, हमारे पास में पुरातात्विक स्रोत भी हो सकते हैं, अभिलेख सिक्के भी हो सकते हैं। इन सभी से अगर हमें जानकारी मिलती है तो हम इसको इतिहास कह सकते हैं। कहने का मतलब अतीत की वे घटनाएं जिनके हमारे पास में स्रोत हो, साक्ष्य हो, प्रमाण हो, एविडेंस हो, उसको अपने क्या कह सकते हैं, इतिहास कह सकते हैं। ज्यादा अगर मैं इस शब्द के ऊपर चर्चा करूं तो इतिहास को हिस्ट्री कहते हैं। इतिहास को किस नाम से जाना जाता है? हिस्ट्री के नाम से जाना जाता है। इतिहास को क्या कहते हैं? हिस्ट्री कहते हैं। और ये जो हिस्ट्री शब्द है ये भी एक शब्द से बना है, और ये कौन से शब्द से बना है? तो ये बना है हिस्टोरिया शब्द से। कौन से शब्द से बना है? हिस्टोरिया शब्द से एक शब्द बना है, और उस शब्द का नाम क्या है? हिस्ट्री है। हिस्टोरिया अपना शब्द ग्रीक भाषा का है। कौन सी भाषा का है? ग्रीक भाषा का। ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका नाम है हिस्टोरिया, और इसी ग्रीक भाषा के शब्द हिस्टोरिया से अपना कौन सा शब्द बना है? हिस्ट्री शब्द बना है। एक बेसिक सा प्रश्न पूछा जाता है इतिहास के संदर्भ में, न किसी राज्य के संदर्भ में, न किसी देश के संदर्भ में, एक सीधा सा प्रश्न पूछा जाता है, the father of history. The father of history कहने का मतलब है कि इतिहास के जनक कौन है। द फादर ऑफ हिस्ट्री, या हम यूं कहें इतिहास के जनक।
इतिहास के जनक, इतिहास के जनक किसको कहा जाता है? द फादर ऑफ हिस्ट्री के नाम से किसको जाना जाता है? इतिहास के जनक किसको कहते हैं? इतिहास के पितामह किसको कहा जाता है? द फादर ऑफ हिस्ट्री के नाम से किसको जाना जाता है? तो इतिहास के जो जनक है जिसका नाम आता है हेरोडोटस। क्या नाम है? हेरोडोटस नाम है, हेरोडोटस नाम है। इतिहास के जो जनक है जिसका नाम है हेरोडोटस, और हेरोडोटस के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई और उस पुस्तक का नाम था हिस्टोरिका। कौन सी पुस्तक है? हिस्टोरिका। कहने का मतलब है कि अपने इतिहास का जो पहला ग्रंथ है वो कौन सा है? हिस्टोरिका। इतिहास से संबंधित हमें मिलने वाला जो पहला ग्रंथ है वो ग्रंथ कौन सा है? हिस्टोरिका ग्रंथ है। और इस हिस्टोरिका ग्रंथ को लिखने वाले व्यक्ति कौन थे? तो हिस्टोरिका ग्रंथ को साथियों आपके हेरोडोटस के द्वारा लिखा गया है। अगर मैं भारत के संदर्भ में बात करूं, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि भारत के इतिहास के जनक कौन है, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि भारत के इतिहास के जनक कौन है, भारत के इतिहास के जनक कौन है, the father of Indian history, Bharat के इतिहास के जनक कौन है, तो आप बताना महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास है। महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास जिनको भारत के इतिहास का जनक कहा जाता है। महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास को भारत के इतिहास का जनक कहते हैं। इनके द्वारा एक ग्रंथ लिखा गया और उस ग्रंथ का नाम था महाभारत। कौन सा ग्रंथ लिखा था? महाभारत ग्रंथ लिखा। कहने का तात्पर्य है कि अपने भारत का जो पहला ग्रंथ मिला था हमें, उस ग्रंथ का नाम था महाभारत। जिन ग्रंथों को हम धार्मिक ग्रंथों की दृष्टि से देखते हैं, जैसे रामायण हो गया, महाभारत हो गया, गुरु ग्रंथ साहिबा हो गया, बाइबिल हो गया, कुरान हो गया, जिनको हम धार्मिक ग्रंथों की दृष्टि से देखते हैं, वास्तव में वही ग्रंथ हमें ऐतिहासिक ज्ञान देते हैं। अपने ऐतिहासिक जो ग्रंथ है जिसका नाम क्या है? महाभारत। ऐतिहासिक ग्रंथ है जिसका नाम क्या है? रामायण। मैं अक्सर आपको बताता हूं कि रामायण और महाभारत जो है इनको ऐतिहासिक ग्रंथों की दृष्टि के अंदर क्यों रखा जाता है, इनको ऐतिहासिक ग्रंथों की दृष्टि में किस लिए रखा जाता है? ऐतिहासिक ग्रंथों की दृष्टि में इसलिए रखा जाता है कि रामायण जो है, इस रामायण के अंदर हमने सीखा है कि एक जगह है और उस जगह का नाम है अयोध्या, और अयोध्या की राजगद्दी को हासिल करने के लिए एक कूटनीति का प्रयोग किया जाता है, एक रणनीति का प्रयोग किया जाता है। जहाँ के राजा भगवान श्री राम को बनना था, वहां के राजा भगवान श्री राम जिनको वनवास जाना पड़ा था, और जो राजा बनना नहीं चाहते थे भरत, उनके लिए राजगद्दी मांगी जाती। इसका मतलब ये इतिहास है। उसी प्रकार अगर हम बात करें महाभारत की, तो एक राज्य जिसका नाम है हस्तिनापुर, एक सिंहासन है जिसका नाम है हस्तिनापुर, और उस हस्तिनापुर के सिंहासन को हासिल करने के लिए कौरव भी प्रयास करते हैं और पांडव भी उसको हासिल करने का क्या करते हैं, प्रयास करते हैं।
और उसके अंदर भी कूटनीति का प्रयोग होता है, उसके अंदर भी रणनीति का प्रयोग। और यही वास्तव में क्या है, इतिहास है। और ऐसा ही हम अपने ग्रंथों के अंदर देखते हैं। अपने राजस्थान के आप किसी भी टॉपिक को पढ़ लेना, किसी एक राज्य का राजा बनने के लिए दो व्यक्ति है, उनमें से राजा एक ही बनता है, दोनों राजा नहीं बनते। लेकिन दोनों को या जिसको राजा नहीं बनना होता उसको राजा बना दिया जाता है, इसके लिए किसका प्रयोग किया जाता है, कूटनीति का, रणनीति का क्या करते हैं। और यही वास्तव में क्या होता है, इतिहास होता है। यही वास्तव में क्या है, इतिहास है। आगे देखिएगा, आगे अगर मैं बात करूं, अगर आपसे पूछा जाए कि राजस्थान इतिहास के जनक कौन, प्रश्न अगर आपसे पूछा जा रहा है कि राजस्थान इतिहास के जनक कौन है, राजस्थान इतिहास के जनक कौन है, तो आप नाम बताना कर्नल जेम्स टॉड। क्या नाम आता है, कर्नल जेम्स टॉड। राजस्थान इतिहास के जो जनक है जिसका नाम क्या आता है, कर्नल जेम्स टॉड। और कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा जो पुस्तक लिखी गई, जिस पुस्तक का नाम क्या था, the annals and antiquities of Rajasthan, the annals and antiquities of Rajasthan, the annals and antiquities of Rajasthan के नाम से किताब किसके द्वारा लिखी गई है, colonel James Tod. The annals and antiquities of Rajasthan के नाम से किताब कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा लिखी गई है, जिनको अपने राजस्थान इतिहास का जनक कहते हैं, राजस्थान इतिहास का पितामह कहते हैं। इस किताब का एक दूसरा नाम आता है the central and western Rajput state of India के नाम से इस किताब को जाना जाता है। अपनी annals and antiquities of Rajasthan जो किताब किताब है, जिसके अंदर अपने राजस्थान का इतिहास मिलता है, इस किताब को लिखने वाले कर्नल जेम्स टॉड और लिखने वाले कर्नल जेम्स टॉड विदेशी है, अंग्रेज है। जिन अंग्रेजों ने हमारे ऊपर 200 साल शासन किया, जिन्होंने हमारे ऊपर अत्याचार किया, वास्तव में उन्हीं अंग्रेजों को हम अपने इतिहास जैसे ग्रंथ के पापा बना के छोड़ रहे हैं। और वास्तविकता यही है कि अगर एक अंग्रेज अपने देश का इतिहास लिख रहा है तो किस हद तक सही लिख सकता है, वो बहुत कम सही लिख सकता है। यानी कर्नल जेम्स टॉड ने अगर इतिहास लिखा है तो बहुत सारी गलतियां भी की है। आप जब कभी भी annals and antiquities of Rajasthan किताब देखोगे, इस किताब के अंदर जो हिंदी रूपांतरण है उसके अंदर जुरेल जुरेल करके एक बंदा है उनके साथ में, उन्होंने वास्तव में अपने हिसाब से नोट लगा के लिखा है कि यहां पर कर्नल जेम्स टॉड अकबर की जिस पत्नी का नाम जोधा बता रहे हैं वो वास्तव में अकबर की पत्नी नहीं है। अकबर की उस पत्नी का नाम क्या था, हरकाबाई। और भी बहुत सारी गलतियां कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा की गई हैं और हमारे इतिहास के प्रत्येक बिंदु के अंदर कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा इंटरफेयर किया गया। हम पूरा इतिहास जब पढ़ने जा रहे हैं तो हम कर्नल जेम्स टॉड की सभी उन बातों के ऊपर चर्चा करेंगे। प्रत्येक टॉपिक के अंदर हम कर्नल जेम्स टॉड की बातें करेंगे। तो कर्नल जेम्स टॉड जिनको अपने राजस्थान इतिहास का पिता कहते हैं, तो हम इनके बारे में कुछ बेसिक बातें पढ़ते हैं कर्नल जेम्स टॉड।
कर्नल जेम्स टॉड, इनके बारे में कुछ बेसिक चर्चाएं करते हैं। जैसे इनका जन्म कब हुआ था, तो कर्नल जेम्स टॉड का जन्म सत्रह सौ बयासी में हुआ। सत्रह सौ बयासी में कर्नल जेम्स टॉड का जन्म हुआ था। और सत्रह सौ बयासी में टॉड का जन्म कहाँ पर होता है, तो एक जगह है जिसका नाम है स्कॉटलैंड। कौन सी जगह है? स्कॉटलैंड करके एक जगह है। और इस स्कॉटलैंड का एक शहर था जिस शहर का नाम था एलिंगस्टन शहर। एलिंगस्टन शहर। और इस स्कॉटलैंड के एलिंगस्टन शहर के अंदर कर्नल जेम्स टॉड का जन्म होता है, जिनको अपने राजस्थान इतिहास का पापा कहते हैं, राजस्थान इतिहास का जिनको पितामह कहा जाता है। कर्नल जेम्स टॉड जो थे, इनके गुरु का नाम आपको याद रखना है, कई बार पूछ लिया जाता है कि कर्नल जेम्स टॉड के गुरु का नाम क्या था। इनके गुरु का नाम था जैन यति ज्ञानचंद्र। इनके गुरु का नाम था जैन यति ज्ञानचंद्र। और एक इनकी पत्नी महत्वपूर्ण है, और इनकी पत्नी का नाम याद रखना, और इनकी पत्नी का नाम आता है जूलिया क्लटरबक। जूलिया क्लटरबक, ये कर्नल जेम्स टॉड की क्या है, पत्नी। टॉड ने जो किताब लिखी, जिस किताब का नाम क्या था, टॉड की जो पुस्तक आती है उस पुस्तक का नाम क्या था, तो कर्नल जेम्स टॉड की उस बुक का नाम, उस पुस्तक का नाम था the annals and antiquities of Rajasthan. The annals and antiquities, antiquities of Rajasthan. The annals and antiquities of Rajasthan के नाम से किताब कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा लिखी गई है। और इस किताब का एक और नाम आता है, और इस किताब का जो दूसरा नाम आता है वो आता है the central and western, the central and western Rajput state of India, western Rajput state of India, Rajput state of India, the central and western Rajput state of India के नाम से किताब जो है वो कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा लिखी गई। कर्नल जेम्स टॉड जो राजस्थान का इतिहास लिखते हैं, जो बंदा अंग्रेज है, जिसको राजस्थान के बारे में कतई नॉलेज नहीं, वो अपना घोड़ा लेकर पश्चिम भारत की यात्रा करते हैं। और पश्चिम भारत की यात्रा करते हैं तो इन्होंने एक और किताब लिख दी, और उस दूसरी किताब का नाम था the travels in western India, the travels in western India, the travels in western India. और ट्रेवल्स इन वेस्टर्न इंडिया का मतलब होता है पश्चिम भारत की यात्रा, पश्चिम भारत की यात्रा, पश्चिम भारत की यात्रा। The travels in western India का मतलब क्या होता है, तो the travels in western India का मतलब होता है पश्चिम भारत की यात्रा। तो ये किताब भी किसकी है, कर्नल जेम्स टॉड की है। कहने का मतलब है कि कर्नल जेम्स टॉड अपना घोड़ा लेकर पूरे के पूरे पश्चिम भारत की यात्रा करते हैं, जिसके कारण कर्नल जेम्स टॉड को घोड़े वाले बाबा के नाम से भी जाना जाता है। कर्नल जेम्स टॉड प्रत्येक जगह से एक एक आदमी को उठा के लाते और उनसे पूछते हैं कि तुम अपने इतिहास के बारे में क्या जानते हो। पुराने ग्रंथों को उठा के लेके जाते हैं। भणोत नैणसी की पूरी की पूरी कॉपी मार दी थी कर्नल जेम्स टॉड।
किसी बंदे को लेके गया हुआ कि तुम पढ़ो इसको, मुझे राजस्थानी नहीं आती है, तुम राजस्थानी के अंदर इसको पढ़ो और पढ़ के मुझे बताओ। कर्नल जेम्स टॉड उसका एनालिसिस करके और फिर पूरा का पूरा अपने हिसाब से सिस्टम चेंज करके ग्रंथ लिख देता और उस ग्रंथ का नाम था the annals and antiquities of Rajasthan. अब जहां जहां से बंदे उठा के लाया है कर्नल जेम्स टॉड, उन बंदों ने उन कवियों की किताबें पढ़ी है और कवियों की अगर किताबें पढ़ी है तो जाहिर सी बात है कि अगर किसी राजा के दरबार में अगर कोई कवि रहता, चारण और भाट जाति के जो कवि थे वो राजाओं के दरबार में रहते थे और वो राजाओं के बारे में बुरा नहीं लिख सकते क्योंकि उनको पता है अच्छा लिखेंगे तो पैसा मिलेगा, बुरा लिखेंगे तो कुछ भी मिलने वाला नहीं है, तो अच्छा ही लिखेंगे। अगर अपने कोई कवि ग्रंथ लिख रहा है, राजा के बारे में उसको लिखना है तो वो क्या लिखेगा कि भाई हमारे राजा किसी दूसरे राजा के साथ में लड़ने गए, सामने वाले के पास में बीस आदमी थे, हमारे राजा अकेले थे और राजा ने एक एक करके सबको मारा। चाहे वहां पर राजा कितनी भी मार क्यों ना खा के आया हो, लेकिन वो कभी नहीं बता सकता। क्यों? क्योंकि अपने राजस्थानी में एक कहावत है, जिंगी खावा बाजरी बिंगी हाजरी, जिसकी बाजरी खाएंगे उसकी हाजिरी भरनी पड़ेगी। कर्नल जेम्स टॉड जिसने सभी कवियों के ग्रंथों के आधार पर अपने राजस्थान का इतिहास तैयार किया। हालांकि टॉड अपने राजपूतों को सूर्यवंशी मानते हैं और सूर्यवंशी के साथ साथ कहते हैं कि आपके सूर्यवंशी विदेशी हैं, लेकिन कर्नल जेम्स टॉड को डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने बताया था, जो अपने आधुनिक राजस्थान इतिहास के जनक हैं, उन्होंने बाकायदा उस बात का रिप्लाई दिया है टॉड की कि आप जिनको विदेशी बता रहे हो वो वास्तव में विदेशी नहीं है। जब सीमा बदली थी तो आधे लोग बाहर चले गए, आधे लोग यहां रह गए। इसका मतलब ये नहीं कि हम उनके वंशज हैं, हमारे राजपूत उनके वंशज हैं, नहीं, वो हमारे वंशज हैं जो बाहर जाके बस गए। और भी कर्नल जेम्स टॉड की बहुत सारी बातें आती हैं, हम प्रत्येक टॉपिक के साथ टॉड की बातें करेंगे। जैसे महाराणा सांगा के बारे में कर्नल जेम्स टॉड ने कहा था, सांगा को सैनिकों का भग्नावेश। मेवाड़ केसरी महाराणा प्रताप को कहा था, हल्दी घाटी के युद्ध को हाथियों का युद्ध मेवाड़ की थर्मोपली कहा था, दिवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा था। इसके अलावा अपने दुर्गादास राठौड़ जो है, इनको राठौड़ों का यूलिसेल्स कहा था। उन सभी बातों के ऊपर हम चर्चा करेंगे। पहले हम अपने टॉपिक पे आते हैं और अपना आज की जो इतिहास के इंट्रोडक्शन की जो क्लास है अपनी, इसमें हम बात करेंगे कि अपना जो राजस्थान इतिहास है, इस राजस्थान इतिहास के संदर्भ में बात करेंगे कि आपके कौन-कौन से इसमें टॉपिक होते हैं, इस प्रकार से हमें इसको पढ़ना पड़ता है।
राजस्थान को पहले राजपूताना के नाम से जाना जाता और 1800 ईस्वी के अंदर एक बंदा, जिस बंदे का नाम था जॉर्ज थॉमस, जॉर्ज थॉमस ने 1800 ईस्वी में एक ग्रंथ लिखा था, अपने राजस्थान के लिए कौन सा शब्द का प्रयोग किया था? राजपूताना शब्द का प्रयोग किया था। जॉर्ज थॉमस ने <clears throat> राजस्थान के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग किया था। इस बात की पुष्टि कहाँ से होती है? इस बात की पुष्टि होती है अपने विलियम फ्रैंकलिन नाम का एक बंदा था, उसने 1805 में ग्रंथ लिखा था और उस ग्रंथ का नाम था the military memoirs of George Thomas. इस ग्रंथ से पुष्टि होती है, पता चलता है <clears throat> कि राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपूताना शब्द का प्रयोग कर्नल जेम्स ने जॉर्ज थॉमस के द्वारा किया गया था। कर्नल जेम्स टॉड ने रायथान करके नाम दिया, राजस्थान द्वितीय करके उन्होंने नाम दिया था। इसके बाद में अपने राजस्थान इतिहास के ऊपर चर्चा करें तो पहले थोड़ा सा और जानिए आप, किसी भी देश का, किसी भी राज्य का, कहीं का भी आप इतिहास पढ़ो तो उस इतिहास को हम तीन पार्टों में डिवाइड करके पढ़ते हैं। एक तो क्या होता है प्राचीन, एक होता है मध्यकालीन और एक होता है आधुनिक। एक आपका प्राचीन होता है, एक मध्यकालीन होता है और एक आपका क्या होता है आधुनिक होता है। अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें या विश्व के संदर्भ में बात करें तो हम इसको प्राचीन को भी आगे बांट लेते हैं, जैसे अपना प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक। प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल के अंदर हम इसको बांट लेते हैं। जैसे एक तो आ गया प्राग, एक आ गया आद्य और एक आ गया आपका ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल, ये सारे के सारे काल आपके कौन से भाग के अंदर आते हैं? तो प्राचीन में आते हैं। और हम इंडिया के संदर्भ में प्राचीन के अंदर पढ़ते हैं, प्राग ऐतिहासिक काल के अंदर हम पाषाण काल पढ़ते हैं। इसमें पूरा पाषाण, मध्य पाषाण, नव पाषाण, इन सभी के ऊपर हम चर्चा करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि प्राग ऐतिहासिक काल के अंदर हमें किसी भी प्रकार की कोई लिपि नहीं मिली, लिपि हमें नहीं मिली है और न ही हमने लिपि को पढ़ा है। ये अगर मिली नहीं है तो हम पढ़ कैसे सकते हैं? नहीं पढ़ सकते। आद्य ऐतिहासिक काल जो था इसके अंदर हमें लिपि मिली है, इसके अंदर हमें क्या मिली है? लिपि मिली है, लेकिन पढ़ने योग्य नहीं थी, पढ़ने योग्य नहीं थी। इस लिपि का नाम था भावचित्रात्मक लिपि, जिसको हम किलाक्षर लिपि के नाम से जानते हैं। और ये भावचित्रात्मक या किलाक्षर लिपि उस टाइम नहीं पढ़ी गई। आज मैं कहता हूं कि आज हमने पढ़ लिया, क्योंकि उन लिपि से हमें इमोजी टाइप के दिए गए थे, भाव प्रकट करने वाले। जैसे हम आज भी भाव प्रकट करते हैं। कई जगह ऐसा होता है सीधा डायरेक्ट मैसेज हम नहीं लिख सकते, इसलिए हम किसका प्रयोग करते हैं? इमोजियों का प्रयोग करते हैं। और आप अच्छे से जानते हो कि किस इमोजी का कहां पर प्रयोग जो है वो किया जाता है। तो ये जो लिपि थी अपनी, वो लिपि कौन सी है? भावचित्रात्मक लिपि है, जिससे क्या प्रकट होता है? भाव प्रकट होता है। जिससे क्या प्रकट होता है? आपका भाव जो है वो प्रकट होता है। और भाव तो प्रकट किया जाता है। आज के टाइम में तो हम भाव ही प्रकट करते हैं। आप किसी के भी स्टोरी स्टेटस को देखना, वो किसी ना किसी को डेडिकेट करके लगाया जाता है।
और आज की हालात ऐसी है जिसके लिए लगाया जाता है उसके तक पहुंचता नहीं है, उससे पहले अपने वाली भोगड़ मैसेज करती है कि भाई सेंड मी, मुझे भेज दे जल्दी से। इस लिपि का नाम था भावचित्रात्मक लिपि, जो अपने आद्य ऐतिहासिक काल के अंदर मिल गई थी। ऐतिहासिक काल के अंदर क्या मिलता है? ऐतिहासिक काल में हमें लिपि मिलती है, अच्छी वाली लिपि मिलती है और इसको हमने पढ़ भी लिया था। लिपि मिलती है और साथ में इस लिपि को हमने पढ़ा है, क्योंकि ये लिपि क्या है, पढ़ने योग्य है। आप कला संस्कृति जब पढ़ते हो, जब भाषा बोलियां पढ़ते हो, तो आप भाषा का विभाजन पढ़ते हो कि किस प्रकार से भाषा कहाँ से कैसे अपने तक यहाँ तक पहुंचती है। तो ऐतिहासिक काल जो था इसके अंदर हमने लिपि को अच्छे से पढ़ लिया था, हमें अच्छे से लिखी हुई क्या मिल गई थी, लिपि मिल गई। और आद्य ऐतिहासिक काल के अंदर अपनी सारी की सारी क्या आती है, सभ्यताएं। क्या आती है, सभ्यताएं। आद्य ऐतिहासिक काल के अंदर हमारी क्या आती है, सभ्यताएं। उसके बाद में हम ऐतिहासिक काल में आते हैं और हम भारत के संदर्भ में जब पढ़ते हैं तो हम सबसे पहले हर्यक वंश पढ़ते हैं, शिशुनाग वंश पढ़ते हैं, नंद वंश पढ़ते हैं, मौर्य वंश पढ़ते हैं, कण्व वंश पढ़ते हैं, सातवाहन वंश पढ़ते हैं, गुप्त वंश पढ़ते हैं, वर्धन वंश पढ़ते हैं। ये सारे के सारे आपके किस में आ जाते हैं, ये सारे के सारे आपके आ जाते हैं ऐतिहासिक काल है प्राचीन में, परंतु किस में आ जाते हैं, ऐतिहासिक काल के अंदर। और अपना गुर्जर प्रतिहार वंश भी है राजस्थान का, यह भी इस प्राचीन के अंदर ही आ जाता है। आधे अपने चौहान भी इसके अंदर घुस जाते हैं। और हम प्राचीन के ऐतिहासिक में पढ़ते हैं कि छठी शताब्दी के अंदर सोलह महाजनपद थे, सोलह महाजनपद थे, उनमें से मगध था और मगध के सारे के सारे हम वंश जो है वो पढ़ते हैं। और देखिएगा फिर हम आ जाते हैं मध्यकाल में। और राजस्थान का मुख्य रूप से क्या है, मध्यकालीन। राजस्थान का मुख्य रूप से क्या है, मध्यकालीन। राजस्थान का पूरा का पूरा मध्यकाल है, क्योंकि राजस्थान राजपूतों की वजह से जाना जाता है, राजपूताने की वजह से जाना जाता है। अपने जितने भी राजपूत वंश है वो सारे के सारे किस मध्य काल में आ जाते हैं। वास्तव में राजस्थान का कोई आधुनिक नहीं था, हमने तोड़ मरोड़ के खिंचातानी करके आधुनिक निकाल के लाए थे कि भारत के अंदर अगर क्रांति हुई है तो राजस्थान में क्यों नहीं हुई। हमने कहा हमारे राजस्थान में भी क्या होती है, क्रांति होती है। 28 मई को राजस्थान में क्या होती है, क्रांति होती है। राजस्थान की एक जगह भरतपुर, जहां पर विधिवत रूप से जो तारीख दी गई थी उसी तारीख को क्या होती है, क्रांति होती है। फिर हमने कहा कि प्रजा के द्वारा आंदोलन किए गए थे और उसको हमने नाम दे दिया प्रजामंडल आंदोलन। किसानों के द्वारा आंदोलन किए गए थे, उनको हमने किसान आंदोलन नाम दिया। लेकिन वास्तव में आपने एक चीज का गौर किया होगा कि जब हम क्रांति पढ़ते हैं तो भी हम राजस्थान के राजा पढ़ते हैं, शासक पढ़ते हैं। जब हम किसान आंदोलन पढ़ते हैं तो भी हम राजस्थान के राजा पढ़ते हैं, और जब हम प्रजामंडल और जनजाति आंदोलन पढ़ते हैं तो भी हम राजस्थान के राजाओं के बारे में कहीं ना कहीं क्या करते हैं, जिक्र करते हैं।
कहीं ना कहीं राजस्थान के राजाओं के बारे में क्या करते हैं, जिक्र करते हैं। अब देखिएगा, अपने राजस्थान के सिलेबस की अगर बात करें कि राजस्थान में क्या-क्या पढ़ना होता है आपको, मैं जितनी भी राजस्थान की भर्तियां हैं उन सभी के अंदर कोई टॉपिक हटाया है, कोई टॉपिक जोड़ा है, मैं कंप्लीट रूप से आपको बताता हूं और मैं आपको लगातार बताता रहूंगा कि कौन सा टॉपिक किस एग्जाम में लगता है और कौन सा टॉपिक किस एग्जाम में नहीं लगता है। देखिएगा, सबसे पहले हम बात करें प्राचीन की। राजस्थान के प्राचीन में हम सबसे पहले मुख्य रूप से क्या पढ़ते हैं, सभ्यता पढ़ते हैं। और सभ्यताएं लगभग एग्जामों के अंदर डिवाइड करके बता दी है आपको कि जैसे एक आपको सभ्यता पढ़नी है, उस सभ्यता का नाम आता है कालीबंगा। एक आपको सभ्यता कौन सी पढ़नी है, कालीबंगा। एक आपको पढ़नी है आहड़, एक आपको पढ़नी होती है गणेश्वर, और गणेश्वर के अलावा एक आपको पढ़नी है बालाथल, बालाथल पढ़नी होती है, और एक आपको पढ़नी होती है बैराठ। ये राजस्थान की मुख्य रूप से पांच सभ्यताएं जो है ये आपको पढ़नी होती है। इनका डिवाइडेशन करके लगभग एग्जामों के अंदर आपको दे दिया है। और प्राचीन में आप क्या पढ़ते हो? प्राचीन में जनपद पढ़ते हो। जनपद कई एग्जामों के अंदर लगते हैं और कई एग्जामों में नहीं लगते हैं, तो जिनमें लगते हैं उन्हीं के लिए जनपद हम पढ़ाएंगे, जिनके नहीं लगते हैं उनके लिए नहीं पढ़ाएंगे। ठीक है, जनपद के अलावा एक आपके लगता है प्राग ऐतिहासिक काल, प्राग ऐतिहासिक, प्राग ऐतिहासिक काल। और प्राग ऐतिहासिक काल आपके फर्स्ट ग्रेड हिस्ट्री सब्जेक्ट के अंदर राजस्थान के जो टॉपिक दिए उनमें प्राग ऐतिहासिक काल भी आपको पढ़ना होता है। इसके अलावा आपको सभ्यता पढ़नी होती है, जनपद पढ़ने होते हैं, और एक आपको टॉपिक और पढ़ना होता है अभिलेख। यह भी कई एग्जामों में लगता है, कईयों में नहीं लगता है। हालांकि मुख्य रूप से सभी में लगता है, पर आपको ज्यादा डीप जाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप फर्स्ट ग्रेड सब्जेक्ट हो और हिस्ट्री आपका सब्जेक्ट है और राजस्थान के जो टॉपिक है उनके अंदर आपको अभिलेख कंप्लीट पढ़ने पड़ेंगे। इसके अलावा आपको सिक्के भी पढ़ने पड़ेंगे। क्या पढ़ने पड़ेंगे? सिक्के। प्रमुख जो सिक्के हैं ये भी आपको प्राचीन के अंदर पढ़ने पड़ेंगे। तो एक तो प्राचीन के अंदर प्राग ऐतिहासिक काल पढ़ना है, एक आपको जनपद पढ़ना है, अभिलेख पढ़ने हैं, सिक्के पढ़ने हैं, और ये पर्टिकुलर चार पांच एक अपनी सभ्यताएं हैं इनको पढ़ना है। इसके अलावा फिर अपने पढ़ते हैं मध्यकाल। क्या पढ़ते हैं? मध्यकाल। और मध्यकाल अपना महत्वपूर्ण है। मध्यकाल के अंदर हम क्या क्या पढ़ते हैं देखिएगा। मध्यकाल में सबसे पहले हम पढ़ते हैं प्रतिहार। हालांकि प्रतिहार मैंने कहा था प्राचीन के अंदर आ जाता है, लेकिन हम मध्यकाल में हमारे सारे के सारे राजवंश हैं तो उनको एक साथ ही लिख देता हूं। प्रतिहारों की दो शाखाएं आपको पढ़नी है, एक तो मंडोर शाखा और दूसरी भीनमाल शाखा पढ़नी। प्रतिहारों के अलावा आपको पढ़ने हैं चौहान। क्या पढ़ने हैं? चौहान। और चौहान आपको कंप्लीट रूप से पढ़ने होते हैं। जैसे सबसे पहले हम पढ़ते हैं कौन से चौहान? सांबर के चौहान। फिर आप पढ़ते हो कौन से चौहान? अजमेर के चौहान। सांबर के बाद में अजमेर के चौहान, और अजमेर के बाद में आप पढ़ते हो रणथंभौर।
अजमेर के बाद में कौन सा टॉपिक पढ़ते हो? रणथंभौर के चौहान पढ़ते हो। और रणथंभौर के बाद में आप पढ़ते हो जालोर के चौहान। और जालोर के बाद में ये महत्वपूर्ण हो जाते हैं आपका एक तो सिरोही। सिरोही के अंदर कौन से चौहान थे? देवड़ा चौहान थे। सिरोही आपके लिए महत्वपूर्ण है। आपके लिए बूंदी भी महत्वपूर्ण है। बूंदी के कौन से? हाड़ा। और कोटा में भी कौन से थे? कोटा के अंदर भी आपके क्या थे? हाड़ा थे। कोटा में भी क्या थे? हाड़ा थे। और हाड़ाओं के दीवान थे जिनका नाम क्या था? झाला। और झालाओं ने एक झालावाड़ राज्य की स्थापना की थी और यहां पर एक वंश था जिसका नाम था झाला राजवंश। झाला राजवंश। इनसे संबंधित भी कुछ एक प्रश्न एग्जाम के अंदर पूछे जा सकते हैं। जैसे हाड़ाओं से तो पूछे जाते हैं, बूंदी वालों से काफी सारे प्रश्न बनते हैं, कोटा वालों से भी प्रश्न बनते हैं। जैसे अभी अभी लेटेस्ट के अंदर एक प्रश्न पूछा गया था कि हुंजा नामक घोड़ा किसका है? बूंदी के उमेद सिंह के घोड़े का नाम था। और आपको मध्यकाल के अंदर क्या क्या पढ़ना होता है, आपको राजवंश में और क्या क्या पढ़ना है, तो राजवंश में इसके अलावा आपको पढ़ना होता है मेवाड़, राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत मानी जाती है। फिर आपको पढ़ना है मारवाड़, और मारवाड़ के बाद में आपको पढ़ना है बीकानेर। मारवाड़ के बाद में आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है? बीकानेर। और बीकानेर के बाद में आपको पढ़ना है आमेर। आमेर में जिस वंश ने शासन किया था उस वंश का नाम था कछवाहा वंश। अगर आमेर में किया था तो फिर अलवर के अंदर भी किसने शासन किया था? कछवाहा ने। और अलवर का पढ़ोगे तो फिर आपको एक करौली के अंदर एक वंश पढ़ना होता है और करौली के उस वंश का नाम था यादव वंश। इससे संबंधित भी प्रश्न पूछे गए कि करौली को राजधानी किसने बनाया था। लेटेस्ट के अंदर यह प्रश्न आपसे पूछा गया था कि करौली को राजधानी किसने बनाया था। अलवर के कछवाहा और करौली के यादव, और उसके बाद में आपको पढ़ने होते हैं आपका भरतपुर का जाट राजवंश। भरतपुर के अंदर कौन सा वंश था? जाट वंश। भरतपुर का जाट राजवंश। और उसके बाद में आपको पढ़ना होता है जैसलमेर। जैसलमेर का भाटी राजवंश। ये इतिहास के अंदर पहली बार आपको ये सारे के सारे टॉपिक एक साथ देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा आपके आबू के परमार राजवंश भी लगता है। आबू के अंदर एक वंश था जिसका नाम था परमार राजवंश। इनसे संबंधित कोई पर्टिकुलर प्रश्न नहीं आते हैं, लेकिन कई बार एग्जाम में सिंगल वन लाइनर टाइप का क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछ लिया जाता है, तो इन सभी के बारे में आपको ध्यान रखना। ये आपका मध्यकाल। और राजस्थान के आधुनिक में क्या क्या है? राजस्थान के आधुनिक के अंदर आपको पढ़ना होता है एक तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, आधुनिक में क्रांति हो गई, क्रांति के बाद में फिर आप पढ़ते हो प्रजामंडल। क्रांति के बाद में क्या पढ़ते हो? प्रजामंडल। प्रजामंडल के बाद में फिर आप पढ़ते हो किसान आंदोलन, किसान आंदोलन। और किसान आंदोलन के बाद में फिर आप पढ़ते हो जनजाति आंदोलन, जनजाति आंदोलन। जनजाति आंदोलन के बाद में फिर आप पढ़ते हो राजस्थान का एकीकरण, राजस्थान का एकीकरण। एकीकरण के बाद में आप पढ़ते हो स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी, स्वतंत्रता सेनानी। एक टॉपिक आता है राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व, इतिहास में भी पढ़ाया जाता है और आपका कला संस्कृति के अंदर भी पढ़ाया जाता है, लेकिन वास्तव में ये टॉपिक इतिहास, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व। व्यक्तित्व के अलावा आप एक टॉपिक बना सकते हो राजस्थान के प्रमुख हत्याकांड, इसका भी आप एक अलग से टॉपिक बना सकते हो। राजस्थान की प्रमुख सभाएं, इसका भी आप अलग से टॉपिक क्या कर सकते हो, बना सकते हो। महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण है राजस्थान में महिलाएं, राजस्थान में महिलाएं। और वास्तव में कौन सी महिलाएं? स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जितनी भी महिलाएं थी उन सभी महिलाओं को पढ़। और उसके बाद में आपका एक टॉपिक और बचता है, राजनीतिक एवं सामाजिक संगठन, राजनीतिक एवं सामाजिक संगठन, सामाजिक संगठन, राजनीतिक एवं सामाजिक संगठन। और एक आपका आता है राजस्थान की मध्यकालीन राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था, मध्यकालीन राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था, प्रशासनिक व्यवस्था। ये सारे के सारे टॉपिक जो है वो आपके राजस्थान इतिहास के अंदर लगते हैं। ये पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो आपका आरएस और 1stgrade जो है आपका व्याख्याता भर्ती परीक्षा जो है, मेंस आपका जो सब्जेक्ट का एग्जाम है जिसमें राजस्थान के टॉपिक दिए हैं, उनमें ये आपको सारे के सारे पढ़ने होते हैं, जैसे जनपद, प्रागैतिहासिक काल, अभिलेख, सिक्के, सभ्यता, कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर, बालाथल। इसके अलावा आपको पढ़ना होता है मध्यकाल, और मध्यकाल के अंदर प्रतिहार चौहान, और प्रतिहार चौहानों के अलावा आपके चौहान कौन कौन से, सांबर, अजमेर, रणथंभौर, जालोर, सिरोही, बूंदी, कोटा और झालावाड़। इसके अलावा मेवाड़, मारवाड़, बीकानेर, आमेर, अलवर, करौली, भरतपुर, जैसलमेर और आबू के परमार, ये आपके लगते हैं मध्यकाल में। और इसके अलावा आपके आधुनिक के अंदर क्रांति, प्रजामंडल, किसान आंदोलन, जनजाति आंदोलन, एकीकरण, स्वतंत्रता सेनानी, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व, राजस्थान के प्रमुख हत्याकांड, राजस्थान की प्रमुख सभाएं, राजस्थान में महिलाओं का योगदान, राजनीतिक एवं सामाजिक संगठन, मध्यकालीन राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था। ये सारा का सारा सिलेबस आपका राजस्थान इतिहास में रहने वाला है और एक एक करके हम सारे के सारे टॉपिक पढ़ने वाले हैं। तो इन क्लासों को देखना न भूले। अगर आपको क्लास अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में कमेंट कीजिए कि सबसे पहले आप कौन सा टॉपिक पढ़ना पसंद करोगे। तो लगातार मैं आपको पूरा का पूरा इतिहास वाला हूँ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।